किसान आंदोलन लगातार जा रही है लेकिन अब ऐसी आशंका जताई जा रही है कि केंदर सरकार के एक फैसले से किसान आंदोलन रुक सकता है जी हां आंदोलन के बीच गन्ने के दाम को लेकर केंदर सरकार ने बड़ा एलान कर दिया है अब ये माना जा रहा है कि क्या इस फैसले के बाद किसान पीछे हट जाएंगे दरसल पीएम मोदी की अध्यक्षिता में आर्थिक मामलों की मंत्री मंजली समिती की बैठक के बाद केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर का बड़ा बयान सामने आया होने कहा कि हम किसानों के हित में काम कर रहे हैं किसान आंदोलन के बीच केंद्र की मोदी सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया सरकार ने गन्ने का उच्चित और लाबकारी यानि कि एफार पी मूल्य 25 रुपए से बढ़ा कर तीन सो चालिस रुपए प्रति क्विंटल करने की मंजूरी दे दिया है जी हां केंद्रिय सूचना एवं प्रसारण मंत्रिय नुराग ठाकुर ने क्या कुछ कहा चलिए आपको सुनाते हैं उन्हीं कि जबान आज का पहला निर्णे भी जो CCA से संबंदित है वो गन्ना सीजन जो अगामी गन्ना सीजन है उसके लिए जो मूल्य तय करने का निर्णे किया गया है एक अक्टूबर दो हजार चौबीस से लेके तीस सप्टेंबर दो हजार पच्चिस की अवधी में चीनी मिलों द्वार किसानों को गन्ने का उचेत और लापकारी मूले सुनिश्चित करने के लिए अगामी गन्ना सीजन के लिए 1 1 अक्टूबर 2024 से 30 सितंबर 2025 की अबधी में मूले निर्धारित करने का निर्णे लिया गया है बताये गया कि 2024 से 25 के लिए मूले 340 रुपे प्रति क्विंटल तै करने का निर्णे लिया गया है जो पिछले साल 315 रुपे था और क्या कुछ बोले अनुराग ठाकुर सुनी जैसे आप जानते हैं CACP, क्रिशी लागत और मूले आयोग ये इनके द्वारा गन्ये की उत्पादन लागत, अन्या बाइप्रडक्ट्स जैसे की गोड गन्ये की कोई, इत्यादी की बिक्री से प्राप्त होने वाली राशी और उसमें प्रॉफिट जोड के कितना उसका दाम तै होना चाहिए वो तै करती है, इन सब फेक्टर्स को ध्यान में रखते हैं, और वर्ष दोहजार चौबिस पच्चिस के लिए तीन सो चालीस रुपे प्रतीक क्वेंटल मूले निर्धारित किये जाने का निर्णे किया गया है, पिछले वर्ष यानि कि दोहजार तेईस और चौबिस में, एफारपी जो था, जो इसकी उचित मूल्य था, वो पिछले साल तीन सो पंदरा रुपे था, जो बढ़कर इस साल तीन सो चालीस रुपे प्रतीक क्वेंट्र कर दिया गया है. ये 340 रपे पर्ती क्विंटल का मुल्य चीनी की लगबग 10.25% रिकवरी की रेट के मिलेगा और प्रती 0.1% एक्स्ट्रा रिकवरी पर 3 रुपे 32 पैसे पर्ती क्विंटल का अतरिक प्रीमियम मिलेगा तो देखा अपने कि उन्हेंने बताया कि गन्ना किसानों के हिद को ध्यान में रखते हुए आर्थिक मामलों की मंद्री मंजलिय समिती ने चीनी सत्र दोजार चौबिस पच्छिस के लिए गन्ने के उचे तोर लाबकारी मुल्य को 10.25 प्रतिशत के मूल रिकवरी दर के लिए किसानों के हित में हमारी प्रतिबदता है कि किसानों की आए दोगनी हो ऐसी ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहें पंजाब किसी डॉट कॉम और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा